राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता Abdul Bari Siddiqui ने केंद्र की Modi सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जब से केंद्र में Modi की सरकार बनी है, तब से अल्पसंख्यकों पर अत्याचार बढ़ गए हैं। उनकी माने तो पिछले पाँच साल में अल्पसंख्यकों को सबसे ज़्यादा प्रताड़ित किया गया है। मुसलमानों को जानवरों से भी बदतर समझा जा रहा है। यही नहीं, सिद्दीकी ने यह भी आरोप लगाया कि आज़ादी के समय देश के बंटवारे के बाद जो हाल मुस्लिमों के साथ हिंदुस्तान में हुआ था, वैसा ही हाल पिछले पाँच साल में Modi सरकार में हुआ है। Abdul Bari Siddiqui ने कहा कि पाकिस्तान भेजने की धमकी भी मुस्लिमों को दी जाती है। इस दौरान उन्होंने शायराना अंदाज में केंद्र सरकार पर मुस्लिमों को प्रताड़ित करने का आरोप लगाया। वहीं सिद्दीकी के इस आरोप पर बीजेपी ने भी पलटवार किया है। बीजेपी नेता Nikhil Anand ने कहा कि राजद नेता मुस्लिम तुष्टिकरण के बहाने माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। Nikhil Anand की माने तो Abdul Bari Siddiqui मुस्लिम फोबिया से ग्रसित हो गए हैं। उनके बयानों से लग रहा है कि वे अल्पसंख्यकों में भय बढ़ाना चाहते हैं। बीजेपी नेता ने कहा कि Modi सरकार में ही सबसे ज़्यादा मुस्लिम सुरक्षित हैं और उनके विकास के लिए कार्य भी किया।